गर्मी की छुट्टियां पीट गई थी, विद्याले खुर चुके थे, आज राघव को विद्याले पहुँचने की चल्दी थी, विद्याले पहुचकर वहाँ अपने सहपाठियों को अपने नए पड़ोसी के बेटे कार्टिक के बारे में बताना चाहता था, जो उससे इन दिनों बहुत खुल मिर गया था, कार्टिक देख नहीं सकता था, फिर भी वहाँ आराम से पढ़ सकता था, कार्टिक कहता कि पढ़ते समय तो उसके उम्रियां ही आँखों का काम करती है, उसने राघव को बताया कि वहा ब्रेल लिपी वाली पुस्तक की सहथा से पढ़ता है, ब्रेल लिपी के बारे में कार्टिक नहीं राघव को केवल इतना ही बताया कि इसके आविश्कारक लूई ब्रेल थे, और उनकी आँखों की रोशनी भी बच्पन में ही चली गई थी, राघव, लूई ब्रेल और उनकी लिपी के बारे में और अधिक चानने के लिए हाँ, बहा जल्दी जल्दी विद्याले पहुँचा, कक्षा की घंटी बजने पर सभी बच्चे कक्षा में श्यांद होकर बैट गए, श्रीमती महता कक्षा में आई, उन्होंने बच्चों से पूछा कि उन सब की चुट्टिया कैसी रही, जब राघव की बारी आई, तो उसने अपने नए मित्र, कार्टिक तथा उसकी अनूखी पुस्तक के बारे में अध्यापिका को बताया, राघव के साथ साथ अब सारे बच्चे भी लुई ब्रेल और उनकी लिपी के बारे में विस्तार से जानना चाहते थे, इस पर अध्यापिका ने कहा, ठीक है बच्चो, आज मैं तुम्हें लुई ब्रेल के बारे में बताती हूँ, श्रीमती मेहता ने लुई ब्रेल के बारे में जो कुछ बताया, वह इस प्रकार है, लुई ब्रेल का जन्म चार जन्वरी सन 1809 को, फ्रांस में पैरिस के समी कुप्रे नामक काउम हुआ था, उनके पिता चम्डे का सामान बना कर बाजार में बेचा करते थे, लुई ब्रेल जब तीन वरश के थे, तब एक बार से पिता की वर्ड शॉप में उनके ओजारों से खेल रहे थे, भूलबश्च एक ओजार से उनकी एक आँख में चोट लग गई, लुई ब्रेल की पिता ने उनका इलाज कराया, लेकिन जब मितना गहरा हो गया था कि धीरे धीरे उनकी दोनों आखों की रौश्णी ही चड़ी थे, लुई ब्रेल को छोटी उम्र से ही दूसरों पर निर्भर रहना पड़ गया, अब उन्हें हर काम के लिए भाई बेहनों और माता पिता की मदब लेनी पड़ती थे, छे साथ वर्ष की आयू तक पहुँचने पर वे छड़ी के सहारे गाउं में खूनने रगे थे, एक दिन कुप्रे के चर्ष के पाद जी, जैक्रिंस पिलुई ने लुई को देखा, उन्हें इतने छोटे बालक में प्रतिभाने जर आई, वे प्रतिदिन उसे लेकर किसी बड़े व्रिक्ष के नीचे बहचा थे, और उन्हें बाइबल के कहानिया सुनाय करते थे, उन्होंने लुई को फूलों और पक्षियों के पहचान करना सिखाया, साथी संगीत का अध्यन कराया, इन बातों का लुई के मन पर इतना प्रभाव पढ़ा कि उन्होंने ठान लिया, यवे जीवन में कुछ अलग करके दिखाएंगे, पादरी महोदेली एक स्कूल के प्रधाना ध्यापक से लुई को प्रवेश देने का अनुरोध किया, प्रधाना ध्यापक लुई से बहुत प्रभावित हुए, लुई स्कूल जाने लगे, पहले वे सामानी बच्चों के बीन सहमे सहमे से रहते, पर धीरे धीरे उनकी प्रधिभाव सामने आने लगी, बाद में पैरिस में द्रिश्टी बाधित बच्चों के एक स्कूल में लुई को प्रवेश मिला, वहाँ भी लुई ने अपनी असाधारन प्रधिभाव से सभी को प्रभावित किया, आगे चलकर वे उसी स्कूल में अध्यापक भी बने, उन दिनों द्रिश्टी बाधित बच्चों को अक्षर त्यान कराने में बहुत मुश्किल आती थी, लुई भी वर्षों से इस समस्या से जूच रहे थे और इसे दूर करने का कोई ना कोई उपाई खोशने में लगी हुए थे, जब वे बारव वर्ष के थे, तब उन्होंने सुना कि ट्राल्स बार्बियर नामक एक सज्जन ऐसे गुप्त भाषा तयार कर रहे हैं, जिससे सैनिक राध के अंधिरे में संदेशों का आदान प्रदान कर सके, सन 1821 में बारव वर्ष ने अपनी भाषा का प्रदर्शिक लुई के स्कूल में किया, इस भाषा में मूटे कागर्ष पर कुछ रेखाओं और बिंधों को उभारा जाता था, जिससे राध के अंधिरे में सैनिक स्पर्ष ध्वारा अढ़िया करते थे, अब तो लुई के मन में नई लिपी बनाने की धुन सवार हो गई, उन्हें अपनी मंजल दिखाई देने लगी थी, मात्र तेरह वर्ष की आयो में लुई इस कारे में जुट गए, रात को जिब दुनिया सो रही होती थी, तब वे मोटे कागस पर बिंदु बना बना कर अक्षरों के आकार बनाने का प्रयास करते रहते थे, वे अपनी अनोखी लिपी को इस प्रकार बनाना चाहते थे, जिसे पढ़ने में दृष्टि बाधित लोगों को जरा सी भी कटनाई ना हो। सन 1829 में लुई ब्रेल को अपनी प्रयास में काम्याबी तब मिली, जब उन्होंने इस लिपी में अपनी पहली पुस्तक प्रकाशित की। बाद में उन्हें स्वयम इस लिपी में कुछ खाम्या नजर आए। लुई ब्रेल भला कहां हार मानने वाले थे? वेस लिपी में सुधार लाने में चुट गए। सन 1837 में उन्होंने संशोधित लिपी में दूसरी पुस्तक प्रकाशित की। इस प्रकार उन्होंने दृष्टी बादित लोगों के पढ़ने के लिए एक नई दुनिया रच्टा ली। लूई ब्रेल की लिपी को ब्रेल लिपी के नाम से जाना जाता है। अपने जीवन के अंतिन समय में लूई ब्रेल का स्वास से काफी बिगड़ गया था। बिमारी ने उन्ही 6 जनवरी 1852 को सदा के लिए मौत की नीन में सुला दिया। तिन्तु इस लिपी ने उन्ही अमर बना दिया है।